राणावत डाइट में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बताया जा रहा है, रेपिस्ट कौन होते हैं, बलात्कारी कौन होते हैं और ये बलात्कारी क्यों बनते हैं और इसके बनने के पीछे जो मनोवैज्ञानिक कारण हैं, उन कारणों को आज मैं बताऊंगा कि ये बलात्कारी क्यों बने, कैसे बने और इसके उपाय रोकथाम के क्या हैं। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैं Dr. Raghunath Singh Ranawat, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ रेपिस्ट यानी बलात्कारी क्यों बनते हैं, कैसे बनते हैं। ये भी हमारे जीवन, हमारे समाज में आते हैं, पर इनकी सोच कैसी होती है, कैसे बनते हैं, ये आप देखिए। जो बच्चे बचपन के अंदर अपने माता-पिता की परवरिश के अंदर अपनी मांगें मानते रहते हैं, अपनी मांगें मांगने से उनकी मांग पूरी होती रहती है। उसमें भी ये देखा गया, ये शरीर से बलिष्ठ होते हैं, इनके शरीर में प्रोटीन की पर्याप्त मात्राएं होती हैं और आप देखेंगे बच्चे अक्सर अपनी मांग मनवाने के लिए हट भी करते हैं। तो उसमें माता का दिल होता है ना, वो ऐसे पुष्ट बच्चे के प्रति इनकार नहीं होती है, अदृश्य रहती है। उन्हें ये पता रहता है कि ये जो मांग कर रहा है इसकी पूर्ति करनी मेरी जवाबदारी है। पिता पूरे दिन घर के अंदर नहीं रहता है, पिता बाहर रहता है कमाने में। जब ये छोटे बच्चे होते हैं तब कुछ बच्चे दादा दादी या नाना नानी के पास पलते हैं, पर उसमें महिलाएं उनकी मांग को पूर्ति करती रहती है और जैसे मांग की पूर्ति होती है ये बड़े होते जाते हैं और जब बड़े होते हैं तब उनकी आदतें अपने यार दोस्तों में उठने बैठने की ज़्यादा होती है। दो प्रकार के बच्चे पाए गए हैं। एक बच्चे वो होते हैं जो माता-पिता से मांग के लेते हैं, जो आगे जाकर अपने यार दोस्तों में बंटवारे में खर्च कर देते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं माँ बाप से मांग तो लेते हैं पर वो बंटवारा कम करते हैं। तो जो वो एकांत में रहने वाले होते हैं वो इतने घातक नहीं होते हैं और घातक भी होते हैं तो स्वयं पर होते हैं, न कि दूसरों पर। पर कुछ जो बच्चे पुष्ट, अच्छे, मजबूत जो लड़के होते हैं वो अपने साथियों में अपना रुबाब रखते हैं। घर से आया हुआ हाथ खर्च उन्हें प्रोत्साहन करता है और वो लीडर के रूप में एक स्थापित हो जाते हैं। जब भी कोई ज़रूरत होती है, पिता चाहता है कि इसकी मांग पूरी न करें, पर माता उसमें सहायता करती रहती है। और जब माता सहायता करती है, उसे पता नहीं होता है। माता एक अंधा लाड प्यार, उसे ये ज्ञात नहीं होता है कि मेरा बच्चा बिगड़ रहा है। जब बड़ा हो चुका होता है और उसकी ख्वाहिशें, उनकी इच्छाएँ बढ़ती रहती है, पिता उस जिद को पूरी करता है क्योंकि वो दो हो जाते हैं, माँ और बेटा। उस दौरान माँ और बेटा दो होने से पिता देखता है घर में शांति रहेगी, चलो जाने दो, ये करते वैसे करने दो, पिता भी जिद पूरी करता है। फिर वो बड़े होते हैं, दिखता है एक चीते सी स्फूर्ति तो होती है उनमें, और वह अपने मित्रों के साथ में गलत सोच में आ ही जाता है, जिसमें ये सभी को बताया जाता है मेरे द्वारा कि जीवन में तीन चीज़ें सबको ज़रूरत पड़ती है, आहार, निंद्रा और मैथुन। जब ये बलिष्ठ लड़के दिमाग से तंदुरुस्त होते हैं, पढ़ाई में हो सकता है डोर हों, पर अब उन्हें सेक्स के प्रति आकर्षण होने की वजह से वह उनकी हिम्मत घर के अंदर बढ़ी हुई होती है कि अपनी इच्छाएँ पूरी करनी किसी की रूप में, वो जिद्दी स्वभाव के हो चुके होते हैं। उस समय अब संस्कार दिए भी जाए तो संस्कार ग्रहण नहीं करते, पर इसमें सुपर स्पेशलिस्ट जो बलात्कारी होते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, जिसमें थोड़ी सी झलक दे दूं, वो लोग करीब करीब इस महिलाओं के चक्कर में नहीं आते हैं। वो कोशिश ये करते हैं कि लड़कों में गुदा मैथुन वो बलात्कार कर देते हैं और बड़े चतुराई से, दिमाग से वो अपना जो कामुक प्रवृत्ति है उसको शांत करते रहते हैं। इससे भी बचना है, इसके बारे में विस्तृत बाद में बताऊंगा, पर पहले यही बता रहा हूँ कि जो महिलाओं के साथ में बलात्कार होता है उसमें इनकी भूमिका क्या है। फिर ये निर्दल तो हो चुके होते हैं, इन्हें डर होता नहीं है, इन्हें समाज क्या कहेगा इससे कोई लेना देना नहीं है, परिवार क्या कहेगा उसका असर नहीं होता है। थोड़ी देर के लिए ऐसा कहीं होगा तो पहली बात तो वहाँ जाएंगे नहीं, जहाँ अपवाद सुनने को मिलेगा वहाँ मौन रह जाएंगे और ये मन ही मन मुस्काते रहते हैं और इनकी इच्छाएँ इस प्रकार पूरी होती रहती है और ये एक कुमार्गी कामुक व्यक्ति बन जाता है, तब उन्हें पता नहीं होता है। अब बलवान के चक्कर में उन्हें ये पता नहीं है, तब इच्छाएं दूसरी ओर मुड़ जाती है, ये नशे के आदी हो जाते हैं और नशे के आदी होने के बाद में अपराध प्रवृत्ति में ये देखे गए हैं और देखे जाएंगे कि आप देखेंगे काफ़ी लोग जो लीडरशिप में होते हैं ऐसे लोग, और लीडरशिप में मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, किसी के ऊपर उंगली उठाने की ज़रूरत नहीं समझता हूँ। आप देखेंगे काफ़ी लीडर भी ऐसे हैं जो इनकी हिमायतें करते रहते हैं। और क्या हो गया, बच्चा है, गलती कर दी। और विशेष देखा जाए तो मुलायम सिंह इसके बड़े जो मोटिवेटेड करने वाले हैं या मोटिवेटेड में मुलायम सिंह जैसे संरक्षक माना जा सकता है कि ये लोग कहते हैं क्या हो गया, जब इनके घर में बीतती है तब पता चलता है, पर इनके घर में बहुत सारी सुरक्षाएं होती है, इसलिए वहाँ पे परिंदा पर भी नहीं मार सकता। इसलिए कोशिश आपको ये करनी चाहिए कि बचपन के अंदर ही बच्चे को अच्छे अच्छे संस्कार दिए जाएं जिससे वो सुधरेगा। अब बड़े होने के बाद यही होता है कि लोग ये सोचते हैं कि क्यों ना बच्चे की शादी कर दी जाए, शादी के बाद ही सुधर जाएगा। पर कुछ लोग परिवार में, समाज में अच्छे आदर्श होने से हो सकता है सुधर भी जाए, पर जो नहीं सुधरा है वो हमेशा उन्हें दो चीज़ तो खींचती रहेगी, दारू की दुकान या पड़ोसन की मुस्कान। इस प्रकार देखते रहिए, कोई टिप्पणी होगी जवाब देंगे। काफ़ी लोग वीडियो कॉल करते हैं, हम वीडियो कॉल उठाने में असमर्थ हैं और एक सवाल का जवाब तो व्हाट्सएप पे दिया जा सकता है, लगातार वार्ता संभव नहीं है। और काफ़ी जैसे बिहारी लड़के हैं वो फ़ोन करके कौन कहाँ से फालतू बकवास ज़्यादा करते हैं, तो हम मुझे ब्लॉक करना पड़ता है, मुझे आवश्यकता नहीं है ऐसे लोगों की। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।